chirag paswan हैं। chirag paswan धरातल पे काफ़ी मेहनत करते हैं। इसका फ़ायदा भारतीय जनता पार्टी को ये दो उपचुनाव में मिले हैं। लास्ट समय में आप जानते हैं कि जनता दल यूनाइटेड की जो नीति रही है कि किस तरीके से ये जनता को गुमराह करते हैं, वोटर को गुमराह करते हैं। भारतीय जनता पार्टी अगर यह सीट लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास को देती है तो मैं आपको दावे से कह सकता हूं कि यह सीट जीता जा सकता है।
bihar में अभी हाल में ही दो सीटों पर उपचुनाव हुए हैं, गोपालगंज और मोकामा, और तीसरा अब कुढ़नी चर्चा का विषय बना हुआ है। bihar में उपचुनाव होने हैं कुढ़नी विधानसभा पर सीट पर, और ऐसे में जो है जदयू ने अपना कैंडिडेट यानी उम्मीदवार खड़ा कर दिया है। लेकिन बात हम आज राजनीतिक चर्चा करेंगे क्योंकि कुढ़नी विधानसभा सीट जो है काफ़ी हॉट सीट हो गया है, क्योंकि सबकी नज़र अब उसी सीट पर है उपचुनाव में, क्योंकि BJP भी अब पूरी तरीके से उम्मीदवार खड़े करने वाली है। और आपको बता दें कि जदयू ने तो उम्मीदवार खड़े कर दिए महागठबंधन की तरफ से, और हम बात करेंगे रामविलास लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के प्रवक्ता, पूर्व प्रवक्ता रहे Chandan Singh, जिन्हें आप देखने के बाद खुद पहचान जाएंगे और राजनीतिक विशेषज्ञ के तौर पे भी जाने जाते हैं। Chandan Singh काफ़ी सुर्खियों में रहे हैं मीडिया के। चंदन जी, काफ़ी दिनों से, लंबे समय से मुलाकात आपसे नहीं हुई क्योंकि आप पार्टी ने आप छोड़ दिए, पार्टी छोड़ दिए हैं, लेकिन जिस तरीके से एक राजनीतिक विशेषज्ञ के तौर पे हम बात करेंगे आपसे, कुढ़नी विधानसभा उपचुनाव होने हैं, एक तरफ BJP भी अपना उम्मीदवार खड़ा कर रही है और जदयू महागठबंधन की तरफ से भी उम्मीदवार खड़े हो चुके हैं, घोषणा कल हो गई है। कैसे देखते हैं लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के प्रवक्ता होने के पूर्व में रह चुके हैं आप, तो क्या लगता है कि चिराग जी को अपना उम्मीदवार खड़ा करना चाहिए या उनको BJP के साथ खड़ा रहना चाहिए, क्योंकि BJP के वो प्रधानमंत्री के हनुमान कहे जाते हैं नरेंद्र मोदी के, तो कैसे देखते हैं इसको?
देखिए, दो उपचुनाव bihar में हुए और इन उपचुनावों में जो नतीजे आए, यह स्पष्ट था कि जिसके पास जो सीट थी वो रह गई। लेकिन देखिए, एक विचित्र इसमें घटना हुई कि मोकामा सीट में जो अनंत सिंह जी की जो जीत की मार्जिन हुआ करती थी वो तकरीबन 35 से 40 हजार के लगभग हुआ करती थी, वो मार्जिन घट गई। और ये तब हुआ जब महागठबंधन आदरणीय मुख्यमंत्री जी के साथ तालमेल हुआ, जनता दल यूनाइटेड के साथ तालमेल हुआ, और दोनों जब आप अगर वोटिंग आप देखेंगे तो उसमें महज एक हज़ार का ही फासला है। इसका मतलब है कि जनता दल यूनाइटेड के जो वोटर थे वो टर्नअप नहीं हुए। वो कारण तो आप जानते ही होंगे कि उन इनके कितने मधुर संबंध जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय ललन बाबू के साथ था, माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ था। और गोपालगंज में chirag paswan जी के सभा के बाद जो वहाँ पर एक गणित था वो अपने आप में बदला। और हम तो मानते हैं, मेरा अपना विश्लेषण है कि chirag paswan के वजह से ही भारतीय जनता पार्टी वो हारते हुए सीट को भी जीत गई।
तो क्या लगता था कि जो कहीं ना कहीं जो BJP है अपने आप को असहज महसूस कर रही थी उपचुनाव में, क्योंकि जिस तरीके से कहीं ना कहीं चिराग का तो सहारा लेना पड़ा और चिराग से बच भी रहे थे। जब एक वक्त में एनडीए के सरकार में नीतीश कुमार थे, उस वक्त चिराग से बचाव कर रहे थे, लेकिन अचानक चिराग की याद कैसे आ गई?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी पर नीतीश कुमार जी का इतना दबाव था कि उस दबाव के आगे भारतीय जनता पार्टी कहीं ना कहीं झुक गई और chirag paswan जी से एक दूरी बनाया गया। बहुत सारे इसके कारण हैं। अब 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 उस कारण में जाने का नहीं है।
क्या लगता है तो चिराग जी
जब लास्ट समय में भारतीय जनता पार्टी को यह एहसास हो गया कि दलित वोट का ट्रांसफर chirag paswan ही करा सकते हैं, ना कि पशुपति कुमार पारस जी, तो chirag paswan जी को एनडीए में पुनः, जबकि इनके कई शीर्ष नेता, वरिष्ठ नेता पहले कह चुके हैं कि chirag paswan भी एनडीए के हिस्सा हैं, तो अब चिराग जी की एंट्री इसमें हो गई है और कहीं ना कहीं chirag paswan और भारतीय जनता पार्टी मिलकर ये दो उपचुनाव जो हैं इसमें कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की प्रतिष्ठा बच गई।
तो क्या लगता है चिराग के बदौलत BJP?
जी बिल्कुल, इसमें भारतीय जनता पार्टी के पास देखिए
तो बिना bihar में, बिना चिराग के bihar नहीं चलेगा।
देखिए भारतीय जनता पार्टी एक लंबे समय से गठबंधन में रही है bihar में, और कहीं ना कहीं इनको एक चेहरा की ज़रूरत पड़ती है। तो वर्तमान में अब उनके पास नीतीश कुमार का चेहरा था पहले, लेकिन वर्तमान में इनको एक चेहरे की ज़रूरत है। तो कहीं ना कहीं एक यूथ आइकॉन जो कि युवाओं में काफ़ी फेमस हो और bihar की राजनीति में लगातार सक्रिय रह रहा हो, वो chirag paswan है। chirag paswan धरातल पे काफ़ी मेहनत करते हैं। इसका फ़ायदा भारतीय जनता पार्टी को ये दो उपचुनाव में मिले हैं। आने वाले समय में जो उपचुनाव होना है संजय जी कुढ़नी में, तो कुढ़नी का इतिहास आप समझ लीजिए कि 2010 में लोक जनशक्ति पार्टी और जनता दल यूनाइटेड में बहुत कांटे की लड़ाई थी। लास्ट समय में आप जानते हैं कि जनता दल यूनाइटेड की जो नीति रही है कि किस तरीके से ये जनता को गुमराह करते हैं, वोटर को गुमराह करते हैं और कई तरह के हथकंडे चुनाव में अपनाते हैं, जिस कारण महज 700 वोट से 2010 में ये लोक जनशक्ति पार्टी से जीते हैं।
अंतिम सवाल, आप राजनीतिक विशेषज्ञ के तौर पे जाने जाते हैं, अभी फिलहाल आप पार्टी में नहीं हैं, लेकिन क्या लगता है कि चिराग जी को अकेले कुढ़नी में विधानसभा के उपचुनाव में लड़ना चाहिए?
देखिए, अगर अकेले chirag paswan जी गठबंधन में, मैं अकेले नहीं कहूंगा, भारतीय जनता पार्टी अगर यह सीट लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास को देती है तो मैं आपको दावे से कह सकता हूं कि यह सीट जीता जा सकता है। क्योंकि chirag paswan यूथ आइकॉन है और बहुत फेमस है bihar में। इसका फ़ायदा भरपूर पार्टी को मिलेगा और भारतीय जनता पार्टी गंभीरतापूर्वक अगर सोचे तो आदरणीय नीतीश कुमार जी के खिलाफ जो चिराग जी का रवैया रहता है आक्रामक, उसका फ़ायदा इस गठबंधन को मिलेगा, BJP को मिलेगा। अगर भारतीय जनता पार्टी के पास भी अगर ये सीट रहता है तो chirag paswan जी एक प्रमुख भूमिका में होंगे वहां पर। बिना chirag paswan के कुढ़नी सीट को जीता नहीं जा सकता है।
तो देखिए, साफ तौर से कह सकते हैं कि कुढ़नी विधानसभा के उपचुनाव होने हैं। ऐसे में राजनीतिक विशेषज्ञ और लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के पूर्व प्रवक्ता रहे Chandan Singh ने साफ तौर से कहा कि अगर महागठबंधन यानी BJP एनडीए के कोटे में लोक जनशक्ति पार्टी को उम्मीदवार मिलते हैं तो खास तौर पर BJP को फायदा होगा। अगर BJP अपना उम्मीदवार खड़ा करती है तो भी युवा आइकॉन के तौर पर वो काम करेंगे और इसका फायदा BJP को भी मिलेगा और लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास को भी मिलेगा। ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहें TheHdNews के साथ और देखते रहें TheHdNews.